देवरानी का दहेज। रेणुका और अजय का परिवार दहेज के बिल्कुल खिलाफ है। उन्होंने अपने बड़े बेटे शांतनु की शादी गरिमा से करवाई और गरिमा के घर वालों से दहेज में कुछ भी नहीं लिया। और जब उसके छोटे बेटे रोशन की शादी मीनू से होने वाली होती है, तब मीनू के घर वालों से भी रेणुका और आकाश ने दहेज की कोई डिमांड नहीं की। लेकिन एक दिन मीनू के माता पिता उनके घर पर दहेज का बहुत सारा सामान लेकर आ जाते हैं।
अरे बहन जी, भाई साहब, आप ये क्या लेकर आ गए? इतना सारा सामान, इसकी क्या ज़रूरत थी?
बहन जी, ये सब तो हमें देना ही था। हमारी बेटी आपके घर जो आ रही है।
वो सब तो ठीक है, लेकिन हमें सिर्फ आपकी बेटी चाहिए, ये सब कुछ नहीं चाहिए।
हमारी बेटी तो उसी दिन आपकी हो गई थी जब आपने अपने बेटे के लिए उसे पसंद किया था। ये तो हमारी तरफ से छोटा सा गिफ्ट है आप लोगों के लिए।
भाई साहब, हमने आपको साफ साफ शब्दों में बोल दिया था कि हमें कुछ भी नहीं चाहिए।
बहन जी, इसे आप दहेज क्यों समझ रही हो? ये तो बस थोड़े से गिफ्ट है जो हम अपनी बेटी की शादी में दे रहे हैं। प्लीज़ मना मत करिए आप।
देखिए, आप फिजूल में ना ये सब सामान यहाँ लेकर आई हैं। मेरी बड़ी बहू गरिमा के घर वालों से भी हमने कुछ नहीं लिया था, तो आपसे कैसे ले सकते हैं?
बहन जी, अब उन्होंने नहीं दिया तो उसका मतलब ये तो नहीं कि हम भी ना दें। ये सामान तो आपको रखना ही पड़ेगा।
रेणुका और आकाश के लाख समझाने पर भी मीनू के माता पिता उनके घर में दहेज का बहुत सारा सामान देकर चले गए। थोड़े दिनों बाद रोशन और मीनू की शादी हो जाती है और सब लोग हंसी खुशी एक साथ रहने लगते हैं। लेकिन रेणुका के मन में दहेज की वजह से एक बहू के लिए सम्मान की भावना और दूसरी बहू के लिए तिरस्कार की भावना जन्म ले लेती है। एक दिन रेणुका अपने पति से कहने लगी,
रिश्तेदार हो तो मीनू के माता पिता जैसे। हमने कितना मना किया उनसे कि हमें कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, फिर भी कितना कुछ देकर चले गए। और गरिमा के घर वालों को एक बार मना किया तो वो मान भी गए। कभी एक चुन्नी तक नहीं दी, ना हमें ना खुद की बेटी को। अरे तो क्या हुआ, हमने तो किसी से कुछ नहीं मांगा। जिसने दिया है वो ठीक, जो ना दे वो भी ठीक। वैसे भी दहेज तो समाज की बनाई हुई बेतुकी सी रस्म है। अरे जिसने बेटी दे दी उसने सब दे दिया, कन्यादान से बड़ा कुछ नहीं है।
रेणुका और आकाश बात कर ही रहे थे कि तभी मीनू वहां दोनों के लिए चाय लेकर आती है।
अरे बहू, तुम क्यों चाय लेकर आई हो? वो कहाँ है तेरी जेठानी? वो क्यों नहीं लाई चाय?
भाभी कपड़े धो रही है, इसलिए आज मैं लेकर आ गई चाय। माँ, मैं ना बहुत अच्छी चाय बनाती हूँ, आप पी कर तो देखो।
हाँ हाँ बिल्कुल बहू, इसमें कोई दो राय नहीं। बेशक तुम चाय अच्छी बनाती हो। अरे चाय का रंग बता रहा है कि चाय कैसी बनी है।
दोनों जैसे ही चाय पीते हैं वैसे ही मुंह बना लेते हैं। चाय बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनी थी। तभी मीनू पूछती है,
माँ जी कैसी बनी है चाय?
अब बहुत अच्छी बनी है बहू, ऐसी चाय तो हमने कभी नहीं पी। हाँ बहू, वाकई ऐसी चाय तो मैंने कभी नहीं पी।
रेणुका चाय पीकर सीधा गरिमा के पास जाकर कहती है,
बहू धुल गए तेरे कपड़े या रह गए हैं अभी भी?
हाँ माँ, बस थोड़े से रह गए हैं।
वैसे बड़ी वॉशिंग मशीन में कपड़े धोकर कैसा लगा?
अच्छा लगा माँ जी, जल्दी धुल गए, पता ही नहीं चला, काम आसान हो गया।
अच्छा, बहुत शुक्र करो कि मीना के माँ बाप ने दहेज में इतनी बड़ी और अच्छी वॉशिंग मशीन दी है, नहीं तो तुम आज सारा दिन कपड़े ही धोती रहती। खैर वैसे मीनू के माँ बाप को उसकी बहुत चिंता है, तभी तो इतना सारा सामान दे कर गए हैं। लेकिन तेरे माँ बाप ने तो कुछ सोचा ही नहीं तेरे बारे में। हमने एक बार मना किया तो वो एक बार में मान भी गए।
रेणुका अपनी बड़ी बहू को दहेज का ताना मारकर चली गई। अब इसी तरह रेणुका हमेशा अपनी बड़ी बहू को किसी न किसी बात पर सुनाती रहती है। गरिमा ये बात अच्छी तरह से समझ गई कि उसकी सास अचानक उसके साथ ऐसा बर्ताव क्यों करने लगी, लेकिन वो किसी से कुछ भी नहीं कहती। ऐसे ही एक दिन रेणुका किचन में गई और गरिमा से कहने लगी,
बहू दूध कहाँ रख दिया तूने?
माँ जी फ्रिज में रखा है।
बहू तूने इसे कच्चा ही फ्रिज में रख दिया, इसे उबाल तो देती। तुझे पता है ना तेरे ससुर जी को रात को दूध पीकर सोने की आदत है। अब इतनी रात हो गई है, कब इसको गर्म करूँ, कब इसे ठंडा करूँ और कब दूँ तेरे ससुर जी को।
माँ जी मैं ये बर्तन धोकर दूध को गर्म करने ही जा रही थी, लाइए ना अभी कर देती हूँ।
अरे ये काम तुझे पहले करना चाहिए था, लेकिन तुझे क्या पड़ी है किसी की। देवरानी दहेज में फ्रिज लाई है तो इसका अच्छा खासा इस्तेमाल तू कर रही है। घर में सामान आता बाद में है, तू पहले ही सोच कर रख लेती है कि उसे फ्रिज में सजा कर रख दूंगी।
रेणुका की बातों से गरिमा को बहुत दुख होता है। वो सारी बातें अपने पति शांतनु को बताती है, लेकिन शांतनु उसे समझा देता है। ऐसे ही अगले दिन गरिमा टीवी देखती है तो रेणुका गरिमा के हाथ से टीवी का रिमोट छीनकर कहती है,
ला बहू ये रिमोट मुझे दे दे, जब अपने दहेज में लाए ना टीवी तब देखियो।
शांतनु जब ये सब देखता है तो भड़क जाता है और गुस्से से अपनी माँ से कहता है, माँ आपने गरिमा के हाथ से रिमोट क्यों छीना? मैं काफी दिनों से देख रहा हूँ कि आप गरिमा को दहेज की वजह से ताने मारती रहती हो। आप तो दहेज के एकदम खिलाफ थी, फिर आपको अचानक से ऐसा क्या हो गया? क्यों इतनी छोटी छोटी बातें करती हो?
बेटा, तुझे कोई गलतफहमी हुई है, तेरी माँ ऐसी बिल्कुल भी नहीं है।
पापा, मैं कोई दूध पीता बच्चा नहीं हूँ जिसे आप जो कहेंगे वो मान लूंगा। आपने ही गरिमा की माँ को मना किया था दहेज के लिए, और अब आप ही उसे ताने सुनाते हैं।
शांतनु अपनी बीवी की वजह से अपने माँ बाप को बहुत सुनाता है और गरिमा को वहां से लेकर चला जाता है। अगली सुबह गरिमा के बेटे आदि के हाथ से टीवी का रिमोट टूट जाता है। मीनू जब टूटा हुआ रिमोट आदि के हाथ में देखती है तो उसे थप्पड़ मारते हुए कहती है,
आदि के बच्चे, कभी देखा भी है तूने ऐसा रिमोट? जब चलाना आता नहीं तो तूने हाथ क्यों लगाया? मेरा अच्छा खासा रिमोट तोड़ दिया। आज के बाद मेरी किसी चीज को हाथ मत लगाना, नहीं तो तेरे दोनों हाथ तोड़ दूंगी।
मीनू के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर और आदि के रोने की आवाज़ सुनकर सभी वहां आ जाते हैं। शांतनु जब अपने बेटे को रोता हुआ देखता है तो बहुत गुस्से में कहता है,
मीनू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे के ऊपर हाथ उठाने की?
वो भी इस रिमोट की वजह से? ऊपर से इतनी कड़वी बातें कर रही हो। तुम्हें पता है तुम्हारी बातों का इस पर क्या असर होगा?
अरे बेटा, तो क्या हुआ? मीनू कोई गैर तो नहीं, आदि की चाची है, मार दिया तो क्या हो गया?
माँ, अभी मीनू इस घर की कोई नहीं है, बस आपकी छोटी बहू है जो बहुत सारा दहेज लाई है। इसके सामने तो आप किसी को कुछ समझ ही नहीं रहे ना। माँ, आज तो मीनू का दहेज घर में रहेगा या फिर मीनू इस घर में रहेगी। आज ये फैसला होकर रहेगा।
अरे लेकिन बेटा, ऐसे कैसे हो सकता है?
माँ, मैं दहेज के पीछे अपने बीवी और बच्चे की और ज्यादा इंसल्ट नहीं देख सकता। अगर आप दोनों को जाना है तो आप भी जा सकते हो यहाँ से। मुझे इस घर में शांति चाहिए।
शांतनु आज बहुत गुस्से में है। वो सभी को खूब खरी खोटी सुना देता है। तभी शांतनु का छोटा भाई रोशन अपने भाई को कस के गले लगा लेता है। छोटे भाई के गले लगते ही बड़ा भाई मानो बर्फ की तरह ठंडा हो जाता है। ये देखकर सबकी आंखें नम हो जाती है।